सम्हाधी के सौपान अध्याए 24 और तब गुरुदेप की वाणी ने कहा वत्स स्वयम को अंतर तम में निविष्ट करो भायवस्तुई तीर और बच्छी के समान हैं जो आत्मा में खरोंचे लगाती हैं अपनी अंतर आत्मा को अपना निवास्थान बनाओ सौलमन महान ने ठीक ही कहा है निशार वस्तूं का अभिमान सभी कुछ निशार है सच्मुच ऐसा ही है मृत्यू के चणों में समस्त संसार का अधन किस काम का है उपनिशत के प्रसिद नचिकेता ने कितना अच्छा कारे किया त्याक से प्राप्त होने वाले विजय के द्वारा उसने स्वयम यम को जीत लिया सभी कुछ जिनका रूप है अवश्य नश्ट होंगे यही सभी रूपों की नियती है मन भी एक रूप है इसका भी परिवर्तन और विगटन अनिवार्य है इसलिए तुम नाम रूप के परे जाओ सर्वोच द्रिष्टी कौन से किसी भी वस्तू का उतना मुल्य नहीं है सर्वोच अर्थ में एक बार यदि तुमने अपने हरिदय को प्रभू को समर्पित कर दिया तो फिर तुम्हें कोई भी वस्तू बान नहीं सकती इससे तुम्हारे मन में स्वाधिन्ता तथा विस्तार का भाव आना चाहिए प्रेम सबसे बड़ी वस्तू है शक्ती है प्रेम की शक्ती के द्वारा प्रेमास पत को ढाकने वाले सभी पर्दों को चेर दिया जा सकता है मन को शुद्ध करो यही धर्म का सरवस्व है धर्म का यही एक मातर अर्थ है सरवच दिशा में विचारों के सतत प्रभाव का अभ्यास करो लक्षे की सीरता का अधिकादिक विकास करो तब कोई भी वस्तू तुम्हारा सामना नहीं कर सकेंगी जिस प्रकार चेल उड़ती हैं उसी सरलता से तुम अपने लक्ष की और बढ़ सकोंगे ओहो यदि कोई सतत प्रमात्मा का चिंतन कर सके तो वह स्वयम अपने आप में मुक्ती होंगी अपनी जरता से स्वयम को जगाओ अपने संपून सवभाव का पुनर निर्मान करो सरवव्यापी सौंदर एके प्रती अपनी आखें खोलो प्रकृती से संपर्क करो बहुत सी बातें जो तुम्हें अभी ज्यात नहीं हैं वह प्रकृती तुम्हें सिखा देंगी वह तुम्हें व्यक्तित्व की महान शान्ति प्रदान करेंगी तुम्हारे चारो और के दृष्य में और दृष्य प्रमात्मा को देखो साक्षी बनो करता कर्म फल के भार से दबा होता है यदि तुम्हें कर्म करना ही पड़े तो कर्म में भी साक्षी बनो आत्म निरिक्षन तथा आत्म साक्षात कार के अतिरिक्त और किसी बात की चिंता ना करो तुम्में जो सर्वशिष्ट है उसे पुष्ट करो दुसरों के मता मत की और ध्यान ना दो शक्ति शाली बनो अपने स्वयम की आत्मा को गुरू बनाओ महान आदर्श तथा विचारों से उसे लबा लब भर्दो जिससे कि वह स्वयम सर्वच्च परमात्मा को अविव्यक्त करने के लिए व्याकूल हो उठे एक बार शशक्त हो उठने पर वह स्वयम जाग उठेगा तब स्वपन में भी ना सोची गई वस्ति तुम्हारे सामने उदगाटित हो उठेंगी निंदा से बचो क्या तुम अपने बंधों के रखवाले हो क्या तुम उसके करमों के संड़क्षक हो किसने तुमें उसका नेनायक बनाया है दुसरों के अनोचित आचरण की सुक्ष मस्मृति तक को पोँच डालो अपने स्वयम की चिंता करो तुम स्वयम में ही बहुत सी निंदनिये बातें पाऊंगे साथ ही बहुत सी ऐसी बातें भी पाऊंगे जो तुम्हें आनंद देंगी प्रतेक व्यक्ति का उसके अपने आप में उसका अपना संसार होना चाहिए तुमारे भीतर के निम्न मनिश्य को मर जाने दो जिससे की परमात्मा प्रकाशित हो सके किसी भी बात की चिंता ना कर शांती से रहना क्या अच्छा नहीं है मनिश्य पर आस्था ना रखो आस्था रखो भगवान पर वे तुम्हारा मार्ग दर्शन करेंगे तथा तुम्हें आगे ले जाएंगे संसार जो अशांती का समुद्र है उसमें एक चट्टान की तरे खड़े रहो विविजटा के इस असीम जंगल में सीह के समान विचरन करो सर्व शक्ती मत्ता तुम्हारे पीछे हैं किन्तु पहले सांसारिक या केवल भोतिक शक्ती प्राप्त की सभी वस्तूं का दमन करो तुम्हारे मार्ग में आने वाली माया की सभी बाधाओं को व्यराग्य के खड़क से दो टुकड़े कर डालो किसी पर साशन ना करो किसी को तुम पर साशन ना करने दो मृत्यू से ना डरो क्योंकि इसी छन भी मृत्यू तुम्हारा प्रण हरन कर ले ले तो भी यह जान रखो कि तुम सही मार्ग पर हो अतह निर्वय होकर बढ़ चलो महत जीवन में मृत्यू एक खटना मात्र है मृत्यू के परे भी आध्यात्मिक उन्नत्ति कि सुभिधाई और संभावनाई है व्यक्ति क्या हो सकता है इसका कोई अंत नहीं सब कुछ व्यक् पास की सभी वस्तू का अध्यन करो और तुम पाऊंगे कि प्रतेक वस्तू में तुम्हारे लिए एक आध्यात्मिक संदेश है एक की ही सर्वपरी सत्ता है वहा एक जो अनेक के प्रतेक पक्ष में विद्यमान है विविदता अपने विक्षे पकारी भेदों द्वारा भले प्रतेक व्यक्ति अपने कर्मों का अभी रक्षक है प्रतेक व्यक्ति अपने बंधन को तोड़ने वाला है प्रतेक व्यक्ति को स्वयम अपने लिए सत्ते की खोज करनी होंगी जुसरा कोई रास्ता नहीं है प्रतेक व्यक्ति अपनी ही भूमी पर खड़ा है प्रतेक को अपना युद्ध स्वयम लड़ना होंगा क्यूंकि अनुभूती सदेव पूर्णतह व्यक्तिगत क्योंकि प्रमात्मा जो सरवदा वर्तमान है वहां पूर्ण एकत्व के रूप में व्यक्तित्व के प्रत्यक अंश में उद्भासित हो उठेगा यही उपदेश है इसकी ही अनुभूती करनी है और इसकी अनुभूती होने पर वहां महान लक्ष यानि इश्वर दर्शन भी प्राप्त हो जाएगा